दोस्तों, अगर आप ट्रेडिंग में एक्सपर्ट बनना चाहते हैं तो आपको पता होना ज़रूरी है कि इस टाइप का कैंडलस्टिक बनने के बाद शेयर की प्राइसेस ऊपर की तरफ जाती है और इस टाइप का कैंडलस्टिक बनने के बाद शेयर की प्राइस नीचे की तरफ जाती है। तो सोचिए इस नॉलेज का यूज करके कितना सारा पैसा कमा सकते हैं। इसीलिए मैं इस वीडियो में सिक्स कैंडलस्टिक पैटर्न बताने जा रहा हूँ, जिनका यूज करके आप इजीली पता लगा सकते हैं कि शेयर की प्राइस ऊपर की तरफ जाएगी या फिर नीचे की तरफ जाएगी। ये सब कुछ मैं आपको फ्री सिखाने जा रहा हूँ, जबकि काफ़ी सारे लोग इस टाइप के कॉन्टेक्ट को पेड कोर्स बनाकर बेचते हैं। तो इसीलिए इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा और अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि इससे हमारी काफ़ी सारी मदद होती है। तो इसी के साथ इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो इस वीडियो में कुल सिक्स कैंडलस्टिक पैटर्न बताने जा रहा हूँ और ये सारे पैटर्न आपको इस वक्त स्क्रीन पर दिखाई दे रहे होंगे। सबसे पहले जिस पैटर्न के बारे में हम बात करने जा रहे हैं उसका नाम है the hammer candlestick pattern. तो इस कैंडलस्टिक में हमें सबसे पहले एक स्मॉल बॉडी देखने को मिलती है और बॉडी के नीचे हमें एक बिक देखने को मिलती है जिसे हम शैडो कहते हैं। बिक का काम होता है आपको किसी कैंडल की फॉर्मेशन के दौरान जो भी उस सेशन की हाईएस्ट और लोएस्ट प्राइसेस थी, और बॉडी का काम होता है आपको उस कैंडलस्टिक की ओपनिंग और क्लोजिंग प्राइसेस के बारे में बताना। एक यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, वो ये है कि मान लीजिए अगर कोई कैंडलस्टिक रेड सेलिंग कैंडलस्टिक है तो उसमें प्राइस बॉडी के टॉप से ओपन होकर बॉडी के बॉटम पर क्लोज हो जाती है, और वहीं मान लीजिए कोई कैंडलस्टिक एक ग्रीन बाइंग कैंडलस्टिक है तो उसमें प्राइसेस बॉडी के बॉटम से ओपनिंग होकर बॉडी के टॉप पर क्लोज हो जाती है। एक हैमर कैंडल को यूज करने से पहले आपको इन बातों का ध्यान में रखना जरूरी है। तो जो पहली कंडीशन है वो ये है कि हैमर कैंडलस्टिक सिर्फ तभी वैलिड होगी जब इसमें नीचे का बिक काफी लंबा होगा, जिससे हमें रिजेक्शन ऑफ लोअर प्राइसेस के बारे में पता चल सके, क्योंकि हैमर कैंडलस्टिक बुलिश कैंडलस्टिक है, मतलब एक बाइंग कैंडलस्टिक होती है, इसीलिए हम लोग यहाँ पर रिजेक्शन ऑफ लोअर प्राइसेस को देखेंगे। दूसरी कंडीशन ये है कि एक कैंडलस्टिक बनने के लिए शेयर प्राइसेस का डाउन ट्रेंड में होना बहुत जरूरी है, मतलब एक हैमर कैंडल बनने से पहले शेयर प्राइस में गिरावट देखने को मिल रही होनी चाहिए। तीसरी कंडीशन ये है कि एक हैमर कैंडल की बॉडी का कलर मैटर नहीं करता है, लेकिन अगर ग्रीन बॉडी वाली हैमर कैंडलस्टिक होगी तो प्राइसेस में रिवर्सल आने की संभावना जो होती है वो काफी ज्यादा होती है। हमारी जो फोर्थ कंडीशन है वो ये है कि हैमर कैंडल के बनने के बाद अगली कैंडलस्टिक जो बनती है वो एक ग्रीन बॉडी वाली बुलिश कैंडलस्टिक होनी चाहिए, जो कि हैमर कैंडल के ऊपर एक सक्सेसफुल क्लोजिंग दे दे। और हमारी फिफ्थ और लास्ट कंडीशन ये है कि एक हैमर कैंडल में हमें ऊपर की तरफ या तो बिल्कुल भी बिक देखने को ना मिले या फिर वहां पर बिक है भी तो काफी ज्यादा छोटी होनी चाहिए। तो दोस्तों ये पांचों कंडीशन फुलफिल हो जाती हैं तो हमारा हैमर कैंडलस्टिक पैटर्न बन जाता है। मतलब अभी तक तो शेयर की प्राइसेस नीचे की तरफ जा रही थी, अब ऊपर जा सकती है। तो एक हैमर कैंडलस्टिक को एक bullish reversal candlestick pattern मानते हैं। तो जब ये पैटर्न चार्ट पर देखने को मिलता है तो हम लोग यहाँ पर बाइंग करके चल सकते हैं। तो आपको यहाँ पर ट्रेड करना हो तो आप लोग एंट्री हैमर कैंडल के बाद जो अगली बुलिश कंफर्मेशन कैंडल बनती है उसकी क्लोजिंग प्राइस पर आप लोग अपनी ट्रेड में एंटर करेंगे और अपने स्टॉप लॉसेस को आप लोग या तो एंट्री कैंडल के नीचे या फिर हैमर कैंडल के लो के नीचे प्लेस कर देंगे। अब हम जिस पैटर्न के बारे में बात करने जा रहे हैं उसका नाम है हैंगिंग मैन पैटर्न। दोस्तों, ये पैटर्न देखने में हैमर पैटर्न जैसा ही दिखाई देता है, बस फर्क सिर्फ इतना है कि हैंगिंग मैन पैटर्न एक अप ट्रेंड के दौरान फॉर्म होता है, जहां एक हैमर पैटर्न डाउन ट्रेंड के दौरान फॉर्म होता है। तो दोस्तों, एक हैंगिंग मैन पैटर्न बनने के लिए चार कंडीशन होना बहुत जरूरी है। नंबर वन, इस पैटर्न में हमें नीचे की तरफ एक लंबा विक देखने को मिलना चाहिए और ऊपर की तरफ या तो बिल्कुल भी विक नहीं होना चाहिए या फिर छोटा होना चाहिए। तो ये कंडीशन बिल्कुल हैमर कैंडल ही जैसी है। दूसरी कंडीशन ये है कि इस कैंडलस्टिक में बॉडी का कलर मैटर नहीं करता है, लेकिन हैंगिंग मैन क्योंकि एक रेड बेरिश पैटर्न कंसीडर करा जाता है तो इसलिए एक रेड बॉडी वाली हैंगिंग मैन कैंडल बनती है तो वो ज्यादा वैलिड मानी जाती है। तीसरी कंडीशन ये है कि एक हैंगिंग मैन पैटर्न बनने के लिए स्टॉक का पहले अपट्रेंड में होना बहुत जरूरी है। जैसे कि हैमर कैंडलस्टिक बनने के लिए स्टॉक का पहले डाउन ट्रेंड में होना बहुत जरूरी है, या उसी तरह हैंगिंग मैन पैटर्न में स्टॉक प्राइसेस का पहले अप ट्रेंड में होना बहुत जरूरी है। फोर्थ कंडीशन ये है कि हैंगिंग मैन कैंडल बनने के बाद जो अगली कैंडलस्टिक बनती है वो एक रेड बेरिश कैंडलस्टिक बनी हो और हमें हैंगिंग मैन कैंडल के लो के नीचे सक्सेसफुल क्लोजिंग दे दे। तो ये चारों कंडीशन फुलफिल हो जाती हैं तो हमारा हैंगिंग मैन पैटर्न कंप्लीट हो चुका होता है। मतलब जहाँ शेयर की प्राइस पहले बढ़ रही होती है, इस पैटर्न के बनने के बाद शेयर की प्राइस गिरने लग जाएगी, ऐसी बहुत हाई पॉसिबिलिटी हो जाती है। तो मतलब हैंगिंग मैन पैटर्न बनने के बाद प्राइस डाउन ट्रेंड में जा सकती है, क्योंकि ये एक बेरिश पैटर्न होता है, इसीलिए हम लोग यहाँ एक सेलिंग यानी शॉर्ट सर्किट ट्रेड में एंटर कर सकते हैं। तो ऐसा करने के लिए हमें हैंगिंग मैन कैंडल के बाद जो अगली बेरिश कैंडलस्टिक बनती है उस कैंडल की क्लोजिंग प्राइस पर हम अपनी पोजीशन को एंटर कर सकते हैं। क्योंकि हम यहाँ पर सेलिंग कर रहे हैं इसीलिए हम अपने स्टॉप लॉस को हैंगिंग मैन कैंडल के हाई के ऊपर प्लेस कर देंगे। तो दोस्तों, आपको हैंगिंग मैन पैटर्न और हैमर पैटर्न में अभी तक कोई कंफ्यूजन है तो इस पिक्चर को देखने के बाद पूरी तरह से क्लियर हो जाएगा। हैमर एक डाउन ट्रेंड में बनता है और हैंगिंग मैन एक अप ट्रेंड में बनता है। हैमर कैंडल एक बाय सिग्नल देता है और वहीं हैंगिंग मैन कैंडल एक सेलिंग सिग्नल देता है। अब दोस्तों, हमारा जो थर्ड कैंडलस्टिक पैटर्न है उसका नाम है inverted hammer. इन्वर्टेड का मतलब उल्टा, और यहाँ पर आप लोग नाम से बिल्कुल कंफ्यूज मत होइएगा क्योंकि ये कैंडल भी हैमर कैंडल की तरह ही काम करता है। इसमें और हैमर में फर्क सिर्फ इतना है कि हैमर कैंडल में हमें नीचे की तरफ एक लंबा विक देखने को मिलता है, लेकिन inverted hammer कैंडलस्टिक में हमें ऊपर की तरफ एक लंबा विक देखने को मिलता है। एक inverted hammer कैंडल बनने के लिए ये चार कंडीशन फुलफिल होना जरूरी है। Number one, share down trend में होना चाहिए, मतलब शेयर की प्राइस गिर रही होनी चाहिए। सेम कंडीशन जो हैमर कैंडल के लिए भी थी वो यहाँ पर भी अप्लाई होती है। दूसरी कंडीशन ये है कि इसमें जो अपर विक है वो लंबी होनी चाहिए और नीचे की विक बहुत छोटी होनी चाहिए या बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। दोस्तों ये जो सेकंड कंडीशन है ये एकमात्र डिफेंस है। दोस्तों यहाँ पर जो थर्ड कंडीशन है वो हैमर पैटर्न की तरह ही है, मतलब यहाँ पर भी कैंडल की बॉडी का कलर मैटर नहीं करता है, क्योंकि एक inverted hammer candlestick में एक बुलिश कैंडलस्टिक होती है, इसीलिए ग्रीन कलर की बॉडी वाली कैंडल inverted hammer वाली कैंडल ज्यादा प्रभावशाली होती है, ऐसा हम लोग मानकर चल सकते हैं। हमारी फोर्थ और लास्ट कंडीशन है कि inverted hammer कैंडल के बाद जो कॉन्फर्मेशन कैंडल बनती है वो एक बुलिश कैंडलस्टिक होगी, जो कि inverted hammer कैंडल के हाई को ब्रेक करके उसके ऊपर क्लोजिंग दे देती है। दोस्तों ये चार कंडीशन फुलफिल हो जाने पर हमारा inverted hammer candlestick pattern complete हो जाता है और इसमें ट्रेड लेने के लिए हमें कॉन्फर्मेशन कैंडल की क्लोजिंग प्राइस पर हम लॉन्ग साइड की ट्रेड में एंट्री ले सकते हैं और अपने स्टॉप लॉसेस को हम अपने inverted hammer के लो के नीचे रख सकते हैं। जो हमारा फोर्थ Candlestick Pattern है उसका नाम है शूटिंग स्टार। तो दोस्तों ये पैटर्न भी देखने में inverted hammer की तरह ही दिखाई देता है, बस यहाँ पर फर्क सिर्फ इतना है कि जहाँ inverted hammer डाउन ट्रेंड के दौरान फॉर्म होता है, वहीं एक shooting star pattern एक स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड के बाद मार्केट के टॉप लेवल पर फॉर्म होता है। तो दोस्तों ये shooting star pattern बनने के लिए यहाँ पर इन चार कंडीशन का पूरा होना जरूरी होता है। पहली कंडीशन ये है कि एक शूटिंग स्टार कैंडल बनने के लिए पहले शेयर प्राइस को अप ट्रेंड में होना बहुत जरूरी है, यानी शूटिंग स्टार कैंडल बनने से पहले शेयर की प्राइसेस बढ़ रही होनी चाहिए, जबकि inverted hammer कैंडल के केस में ये कंडीशन बिल्कुल उल्टी थी। हमारी दूसरी कंडीशन ये है कि एक शूटिंग स्टार कैंडल में भी जो अपर विक है वो काफी लंबी होनी चाहिए और जो लोअर विक है वो या तो बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए या फिर काफी छोटी होनी चाहिए। बिल्कुल एक inverted hammer की तरह तीसरी कंडीशन ये है कि शूटिंग स्टार कैंडल की बॉडी का कलर यहाँ पर रेड हो या फिर ग्रीन, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि शूटिंग स्टार एक सेलिंग सिग्नल देता है, मतलब एक बेरिश रिवर्सल पैटर्न होता है। इसीलिए अगर रेड कलर की शूटिंग स्टार कैंडल बनती है तो वो ज्यादा वैलिड होगी। चौथी और आखिरी कंडीशन ये है कि शूटिंग स्टार कैंडलस्टिक बनने के बाद जो अगली कैंडलस्टिक बनती है वो एक रेड बेरिश कैंडलस्टिक बननी चाहिए, जो कि शूटिंग स्टार कैंडलस्टिक के लो के नीचे या फिर उसकी क्लोज के नीचे एक सक्सेसफुल क्लोजिंग दे दे। तो दोस्तों इन चार कंडीशन के पूरा हो जाने के बाद हमारा shooting star candlestick pattern complete हो जाता है। तो मतलब यहाँ पर शॉर्ट साइड की ट्रेड में एंटर कर सकते हैं। अब शूटिंग स्टार कैंडल बनने के बाद जो अगली कंफर्मेशन कैंडल बनती है उसकी क्लोजिंग प्राइस पर हम अपने ट्रेड में एंटर करेंगे और अपने स्टॉप लॉसेस को हम शूटिंग स्टार के हाई के ऊपर प्लेस कर देंगे। नाउ दोस्तों हमारा जो फिफ्थ कैंडलस्टिक पैटर्न है उसका नाम है बुलिश एंगल्फिंग और इसके नाम से ही पता चल रहा होगा कि ये एक बुलिश रिवर्सल पैटर्न है। मतलब इस पैटर्न के बनने के बाद शेयर की प्राइसेस में हमें तेजी आते हुए देखने को मिलती है। तो दोस्तों इस पैटर्न में पहले शेयर की प्राइस एक डाउन ट्रेंड में थी, लेकिन फिर एक big green bullish candlestick form होती है जो कि पिछली रेड कैंडलस्टिक को पूरी तरीके से कवर कर लेती है, मतलब उसे पूरी तरीके से एंगल्फ कर लेती है। तो इस कैंडलस्टिक को बनने के लिए पहले तो शेयर की प्राइस थोड़ा सा नीचे ओपन होती है, फिर एक नया हाई बनाकर पिछली रेड कैंडल के ऊपर क्लोजिंग देती है और इसी प्रकार ये प्रीवियस कैंडल को पूरी तरीके से एंगल्फ कर लेती है। तो अगर आप एक बुलिश एंगल्फिंग पैटर्न में ट्रेड लेना चाहते हैं तो आप बुलिश एंगल्फिंग कैंडल बनने के बाद जो अगली बुलिश कॉन्फर्मेशन कैंडल बनेगी उसकी क्लोजिंग प्राइस पर आप लोग बाइंग साइड की ट्रेड में एंटर कर सकते हैं और अपने स्टॉप लॉसेस को एंट्री कैंडल के लो के नीचे या फिर एंगल्फिंग कैंडल के लो के नीचे प्लेस कर सकते हैं। एंड फाइनली हमारा जो सिक्स कैंडलस्टिक पैटर्न है उसका नाम है bearish engulfing पैटर्न। ये पैटर्न एक बुलिश एंगल्फिंग पैटर्न से ठीक उल्टा होता है और शेयर प्राइसेस में एक अपट्रेंड के बाद मार्केट के टॉप लेवल पर फॉर्म होता है। तो मतलब इस पैटर्न के बनने के बाद शेयर की प्राइसेस जहां पहले अपट्रेंड में थी अब वो डाउन ट्रेंड में जा सकती है। तो इस पैटर्न के बनने के लिए सबसे पहले जैसा मैंने आपको बताया कि शेयर की प्राइसेस बढ़ रही होनी चाहिए, फिर जो अगली कैंडलस्टिक बने वो पिछली कैंडलस्टिक से थोड़ा ऊपर ओपन हो और फिर एक नया लो बनाकर क्लोज हो और ये पूरी तरीके से पिछली बुलिश कैंडलस्टिक को एंगल्फ यानी कवर कर ले। तो आपको अगर इस पैटर्न में ट्रेड करना हो तो bearish engulfing candlestick के बनने के बाद जो अगली कंफर्मेशन कैंडल बनती है उसकी क्लोजिंग प्राइस पर आप लोग शॉर्ट साइड की ट्रेड में एंटर करेंगे और अपने स्टॉप लॉसेस को आप लोग एंगल्फिंग कैंडल के हाई के ऊपर प्लेस कर देंगे। तो दोस्तों ये तो थे सिक्स कैंडलस्टिक पैटर्न जिसकी मदद से आप पता लगा सकते हैं कि कब शेयर की प्राइस ऊपर की तरफ जाएगी और कब शेयर की प्राइस नीचे की तरफ जाएगी। इसके अलावा और भी काफी सारे इंपॉर्टेंट कैंडलस्टिक पैटर्न होते हैं जैसे कि piercing line, dark cloud cover, bullish harami, bearish harami, morning star, evening star, bullish kicker, bearish kicker, gravestone doji, dragonfly doji, long left doji, doji star. तो इन पैटर्न्स में जो डोजी से संबंधित पैटर्न है मैं बहुत डिटेल्स में इस टॉपिक को कवर कर चुका हूं। आप लोग चाहते हो तो इस वीडियो को देख सकते हैं जिससे आपकी डोजी कैंडलस्टिक से रिलेटिव जितनी भी कंफ्यूजन है वो कम्प्लीटली दूर हो जाएगी। इसके अलावा जो बाकी के कैंडलस्टिक हैं इसके ऊपर भी आप लोग डिटेल्स में वीडियो चाहते हैं तो आप लोग कमेंट्स करके बताइए। कम से कम टारगेट करते हैं वन थाउजेंड लाइक्स का और हंड्रेड कमेंट्स का। तो अगर यहाँ पर सौ कमेंट्स आते हैं तो मैं यहाँ इस पार्ट टू में बाकी के जो कैंडलस्टिक पैटर्न हैं मैं उसको जरूर कवर करूंगा।